किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे धान की बालियों की लंबाई व बालियों की मोटाई कैसे बढ़ाएं। इसके लिए हमें अपने धान की फसल में क्या-क्या जरूरी कार्य करने पड़ते हैं, कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं, जिससे कि सभी किसान भाइयों की धान की बाली अच्छे से आए। इसके लिए आप वीडियो को ध्यान से देखें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। धान की फसल में बालियां अच्छे से ना निकलना, बालियों की लंबाई ना बढ़ना, खाद का सही समय पर सही मात्रा में प्रयोग ना करने के कारण ऐसा होता है। बुआई के समय जो खाद डालने चाहिए वो नहीं डाल पाते और फसल के अंदर पहली डोज 15 से 20 दिन और 30 से 40 दिन, 50 से 60 दिन के अंतराल में खाद डालना चाहिए। खाद की एफिशिएंसी के कारण ही पौधा पीला पड़ जाता है, ग्रोथ रुक जाती है, बालियों का आकार छोटा रह जाता है। ये सारी समस्या समय से खाद का प्रयोग नहीं करने के कारण आ जाती हैं। यदि आप समय से सही खादों का प्रयोग करते होंगे तो फसल के अंदर अच्छी बालियां निकली होंगी, बाली मोटी व बालियों में लंबे वजनदार। लेकिन जो किसान भाई सही समय पर सही खाद नहीं डाल पाते हैं उनको यह समस्या आ जाती है। तो खाद तो फसल के अंदर डालना ही डालना है। रोपाई के समय जो खाद डालनी है वो रोपाई के वक्त डाल दो और उसके बाद 15 से 20 व अंतिम खाद 50 से 60 दिन रोपाई के समय आपको डीएपी साथ में पोटास डालना होता है। ये तो हो गई पौधे की शुरुआती ग्रोथ को बढ़ाने के लिए, लेकिन यहाँ पर बात करते हैं कि बालियों की लंबाई और मोटाई को कैसे बढ़ाया जाए। तो इसके लिए दोस्तों, यदि बुआई के वक्त पोटास खाद नहीं डाला है तो इस समय पोटास खाद का जरूर प्रयोग कर लेना चाहिए, जिससे कि बालियों का विकास अच्छे से हो सके, बालियों की साइज लंबी हो सके, मोटी हो सके और बालियों के अंदर भरपूर दारों का भराव हो सके। तो इसके लिए पोटास खाद अवश्य ही प्रयोग करनी चाहिए। तो इसके लिए आपको एमओपी खाद डालना है। कितनी मात्रा में पोटास डालनी चाहिए तो धान की फसल के लिए 30 से लेकर 40 किलो तक इस्तेमाल कर सकते हैं। पोटास की यह मात्रा प्रति एकड़ पर्याप्त होती है। 30 से 40 किलो पोटास की मात्रा आपको फसल में दो बार प्रयोग में लानी चाहिए। 15 से 20 किलो बुआई के समय और 40 से 50 दिन के बाद 25 से 30 किलो डालनी चाहिए। धान की फसल के अंदर 60 दिन में सभी खादों को डालना चाहिए, तभी जाकर आपको शानदार बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, ये तो हो गया पोटास के बारे में, और हम यहाँ पर ऐसी खादों का फॉर्मूला भी जान ले जिसके इस्तेमाल से आपके धान की फसल में बालियों का निर्माण और भी अच्छे से हो पाएगा। यदि आप इसका इस्तेमाल बालियां निकलने से पहले कर लेते हैं तो अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। सभी बालियों के अंदर दाने अच्छे आएंगे, दानों का भराव भी अच्छे से होगा, बालियों की साइज भी अच्छी होगी, जिससे उत्पादन भी शानदार प्राप्त होगा। तो हम यहाँ पर चार ऐसे महत्वपूर्ण खादों के बारे में बात करेंगे। पहला खाद आपको डालना है N P K zero बावन चौंतीस। एन पी के जीरो बावन चौंतीस के बारे में ज़्यादातर लोगों को पता होगा। एन पी के जीरो बावन चौंतीस में बावन परसेंट फास्फोरस, चौंतीस परसेंट पोटेशियम पाया जाता है। यदि आप धान में गवोट अवस्था में इस खाद को डाल देते हैं तो धान में बालियां निकलने से संबंधित कोई भी समस्या नहीं होगी। बात करें एन पी के खाद जीरो बावन चौंतीस के इस्तेमाल की तो आप एक के जी प्रति एकड़ डेढ़ सौ लीटर पानी में घोल बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। किसान साथियों, एन पी के खाद के साथ साथ आपको एक चीज़ और डालना है। यदि आप N P के जीरो बावन चौंतीस डालते हैं तो इसमें फास्फोरस बालियों के निर्माण में मदद करता है और पोटेशियम तो आपको पता ही होगा कि दाने के भराव में, बालियों में के निर्माण में, इन सभी प्रक्रिया में पोटेशियम काफ़ी ज़्यादा काम करता है। और इसके साथ आपको एक और चीज़ डालना है, बोरोन। यदि आप गवूट अवस्था में बोरोन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको बालियों में फूल से दाना बनने में अधिक फ़ायदा होगा। बोरोन से परागण की प्रक्रिया बहुत ही तेज़ी के साथ होती है। बात करें बोरोन की मात्रा की तो 150 ग्राम से 200 ग्राम प्रति एकड़ इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आपको इस्तेमाल करना है जिंक सल्फेट 33% वाला। यदि हम इसका इस्तेमाल कर देते हैं तो फसल के अंदर तो बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलता है। फसल के अंदर हरियाली आ जाएगी, पौधे का पीलापन दूर हो जाएगा और पौधे में जिंक के कारण भोजन बनाने की प्रक्रिया में बहुत ही तेज़ी हो जाएगी। पौधे अपना भोजन बहुत ही अच्छे से बना पाएंगे। बात करें इसकी मात्रा की, 100 से 150 ग्राम प्रति एकड़ इस्तेमाल करना है। तीन खादों के बारे में बता दिए। चौथी खाद के बारे में बात करें तो आपको इस्तेमाल करना है यूरिया। लगभग 2 केजी यूरिया दानेदार घोल बनाकर छिड़काव कर देना। यदि गवोट अवस्था से पहले यदि थोड़ा बहुत पीलापन नज़र आता है तो आप यूरिया खाद डाल सकते हैं, नाइट्रोजन की पूर्ति हो सकती है। तो यहाँ पर यूरिया आपको तभी डालना है जब पौधे में पीलापन हो। तो यहाँ पर आपको ये चार महत्वपूर्ण खादों के बारे में बताया। दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।